आज मैं आपको बताओंगी शोर्बे वाला चिकन बनाने का तरीका उसके लिए यह मैंने एक किलो चिकन लिया है पॉर्ड अनियन प्यास कटिंग कर लिये हैं दो बड़े साइस के टमाटर इसे मैंने कटिंग किया है इसके लिए यहां पे थोड़ा सा अध्रकलस सन इनके लिए जो हमें मसाले चाहिए उसमें वान टेबल स्पून रैचिली पाउडर वान टेबल स्पून सॉल्ट नमक एंड हाफ टेबल स्पून तर्मरेक पाउडर चीकन और मसाले सारे मैंने इकठे डाल दी हैं इसमें डाल लूंगी और इसको ढ़कन लगांजा तेज आंच पे रख दो इसका तका थ्बाुट के लिए मैंने इसको तेज आच पे रखा था अब इसमें से मैं चुला बन कर दूंघे , चुणा को छोला का बंद से चुला बन कर दोगी , ब्सक्राइब निकाल ओड़को डेगे तार ब्सक्यूदधिस का अब भूण का ता कि या पानी फुषकर गया मैं के टॅझे अच्छा टेस्ट आता है अगर आप इस तरह प्राय करेंगे तो आपको एक अलग टेस्ट महसूस होगा यह भून के त्यार हो चुक है अब मैं इसके इंदर चिकन डाल दूगी जो मैंने पहले निकाल दिया था और इसे अच्छी तरह तेज आच पे भून लोगी यह अच्छी आच के मैं इसे भून रही हूं अब मैं इसमें आफ टेबल स्पून गरम साला डाल दूगी यह भून के त्यार हो गया है अब मैं इसमें डेट ग्लास पानी डाल दूगी मज़ेदार चिकन का सालन बन के त्यार हो गया है इसका मैंने आज अलग से तरीका बताया था आपको आप यह जुरू ट्राइ करेंगा यह बहुत अच्छा टेस्ट होता है इसका अगर आपको यह अच्छा लगे तो आप मुझे कमन करके बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कै अगर आपको यह पसंद आए तो आप इसे शियर करें लाइक करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें अलाहाफिस